Students, welcome to today's newspaperanalysis for the date of 21st June 2024. तो आज हम ये टॉपिक्स के बारे में जानने वाले हैं। आज बहुत सारी चीज़ें रिपीटेटिव थी तो मैं उनमें से एक ही मैंने रिवीजन वाला लिया, कवच सिस्टम, एंड बाकी सारे इन अपकमिंग डेज वो मैं आपको बताती रहूँगी। तो बिगिनर्स के लिए बोलना चाहती हूँ कि आप जो टेंशन करते हो ना, ये न्यूज़पेपर में वो छूट गया, उसमें वो छूट गया, ऐसा नहीं। हर न्यूज़पेपर ही चाहेगा कि उसके न्यूज़पेपर में सारा इन्फॉर्मेशन आए। तो आज अगर इंडियन एक्सप्रेस में आया तो वो thehindu में कल आ जाएगा, या फिर स्टेट पीसीएस के लिए अगर कुछ न्यूज़पेपर पर है उसमें अगर आया तो नेशनल न्यूज़ वो thehindu में भी आ जाएगा। तो वैसे रोटेट होता होता ना पूरे साल में आप साइकिल में पूरा न्यूज़ पढ़ ही लोगे, इसलिए एक दिन का टेंशन मत लो कि आज मेरा ये न्यूज़ छूट गया, ठीक है। कवर होता ही रहता है क्योंकि कोई भी न्यूज़पेपर चाहेगा नहीं कि हाँ उनमें कुछ खामियाँ रहे, ठीक है ना। तो चलिए आज का newspaperanalysis शुरू करते हैं। ये एक न्यूज़ में था जहाँ पे एक्चुअली अभी गवर्नमेंट के द्वारा, असम गवर्नमेंट के द्वारा, आप ये नेशनल UPSC में भी यूज़ कर सकते हैं, जहाँ पे जीएस पेपर 3 एनवायरनमेंट में कंजर्वेशन के ऊपर अगर कुछ क्वेश्चंस आता है तो उसे कोट कर सकते हैं कि कैसे conservation leads to some problems in this cases, मतलब national park, wild life sanctuary, कैसे यहाँ पे प्रॉब्लम्स अराइज होते हैं, ठीक है, वैसे एग्जांपल दे सकते हो। तो बेसिकली यहाँ पे हुआ क्या कि स्टेट गवर्नमेंट यहाँ पे एक, अ, एरिया है जिसे हम हाथी पत्थर कहते हैं, फील्ड ऑफ एलिफेंट, ठीक है। वहाँ पे Hyatt group of hotels proposal, अ, हुआ है कि टूरिज्म सेक्टर के लिए उसे इंक्रीज करने के लिए वहाँ पे सेटअप हो। तो उसके चलते क्या है कि इन्वायरमेंट जो एलिफेंट मूवमेंट है यहाँ पे उस पे हैम्पर हो सकती है, इसलिए कंजर्वेशन, कंजर्वेशनिस्ट ने ये सवाल उठाया। तो ये तो हो गया कि न्यूज़, लेकिन हमें एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काजीरंगा नेशनल पार्क के बारे में जानना है। वो तो है कहाँ पे, कौन सी स्टेट में? ऑब्वियसली असम में, अभी मैंने बोला। लेकिन इसके बारे में और कुछ फैक्ट्स है, जैसे Kaziranga also a tiger reserve, ये एक टाइगर रिजर्व भी है। कब से है? शुरुआत से है क्या? नहीं, ये 2007 से, सिंस two hundred, two thousand seven ये टाइगर रिजर्व है। ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट कब घोषित हुआ? एटीन, 1985। एंड ये नेशनल पार्क कब घोषित हुआ? 1974, 1974, 1985 एंड 2007, ठीक है। And globally known for its successful rhino conservation efforts. तो ऑब्वियसली यहाँ पे it houses 2/3 of the total world population of greater one horn rhinos. तो इसके लिए तो ये चीज़ रिलेट होगी, ठीक है ना। तो ऐसा रिलेट करके पढ़ना, ठीक है, हमेशा, ऐसा नहीं कि बस रट्टा मार लिया हो गया। मैं बिगिनर्स के लिए बोल रही हूँ, या फिर जो स्कूल में क्लास 11 12 में हो यानी UPSC देने का सोच रहे हो, या फिर करंट अवेयरनेस तो सबको ही ज़रूरी होती है। Recognised as an important bird area by bird life international, ठीक है, ये भी एक फैक्ट है। मत सोचना काजीरंगा नेशनल पार्क में बर्ड लाइफ से क्यों ही देंगे, नहीं, ये भी है फैक्ट, ठीक है, याद रखना। कहाँ पे लोकेटेड, कौन सी district? It is located in the Golaghat and Nagaon district of Assam. याद रखना दो डिस्ट्रिक्ट के, अ, इसमें लोकेट है, दो डिस्ट्रिक्ट में इसकी बाउंड्री आती है, that is Golaghat and Nagaon, ठीक है।
And it is the largest undisturbed area in the Brahmaputra valley flood plain, ठीक है, लार्जेस्ट अनडिस्टर्ब एरिया। और इसकी vegetation geography point of view से ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, प्रीवियस क्वेश्चन में कई बार आ चुके हैं, ठीक है। Eastern wet alluvial grassland, semi evergreen forest and tropical moist deciduous forest, ठीक है। तो ये हो गया हमारा वेजिटेशन। अब इसमें एक कैची पॉइंट ये है कि जो राइनोज है ना, one horn rhinos, highest number कहाँ पाया जाता है? Kaziranga, and second highest Pobitora wildlife sanctuary, ठीक है। बट हाईएस्ट डेंसिटी अगर एग्जाम में पूछे, highest density of one, one horn rhino first कहाँ पे पाया जाता है? पोबितोरा, देन सेकंड में है काजीरंगा। तो ये थोड़ा सा कैची पॉइंट है, याद रखना। नंबर के केस पे काजीरंगा हाईएस्ट है, डेंसिटी के केस में पोबितोरा हाईएस्ट है, ठीक है। देन, um, ये much of the focus of conservation efforts in Kaziranga are focused on the big four species. याद रखने के लिए बोल रही हूँ, राइनो ऑब्वियसली काजीरंगा राइनो तो हो गई, एलिफेंट तो ये न्यूज़ याद रख लेना कि एलिफेंट से रिलेटेड कुछ न्यूज़ आया था तो एलिफेंट तो हो गई, टाइगर रिजर्व है तो रॉयल बंगाल टाइगर तो है, एंड एशियाटिक वाटर बफेलो, ठीक है, तो ये याद रखना। फिर इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू जो या ज्योग्राफिक कॉरिडोर्स हाईवेज के क्वेश्चन कभी आ जाते हैं, पहले तो आते थे फैक्ट्स, अभी क्या पता स्टेटमेंट में कभी आ जाए। तो ये नेशनल हाईवे कौन सी पास करती है यहाँ से? नेशनल हाईवे 37, ठीक है। Then it has more than 250 seasonal water bodies beside the Diphlu river running through it. अगर कभी मैं, अ, मैच द फॉलोइंग में डिफ्लू रिवर दिखा ना तो वो असम में होगा, ठीक है। कौन से national park? Kaziranga national park. तो इतना बस याद रखना, ये सारे फैक्ट्स हैं, ठीक है। एंड नेक्स्ट जो है ये थोड़ा सा मैप में ना थोड़ा कभी ईस्ट टू वेस्ट या फिर south north to south direction में कभी पूछा जा सकता है। स्टेट पीसीएस वालों के लिए भी इंपॉर्टेंट है जो एपीएससी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, यानी UPSC के लिए तो है ही, ठीक है। आ ही चुका है, north east is the favourite part of UPSC questions, है ना। तो यहाँ पे है डिब्रू साइखोवा नेशनल पार्क, पहले डी से, then Hollongapar Gibbon wildlife sanctuary, है ना, ये मैंने कुछ दिन पहले ही आप सबको बताया था, एक न्यूज में आया था। देन काजीरंगा नेशनल पार्क यहाँ पे, उसके ही ठीक नीचे लाउ-, ला-, लाओखोवा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, देन इधर ओरांग नेशनल पार्क एंड इधर मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो ये थोड़ा सा डायरेक्शन याद रखना, ठीक है, कि हाँ किधर क्या है। पिक्टोग्राफिक मेमोरी वर्क्स, रट्टा नहीं मारना है, बस इस चीज को एक दो बार देख लोगे। अभी किसी मूवी का या फिर किसी सीरीज का जो पोस्टर देखते हो आप, ट्रेलर, वो याद रहता है ना। अब पंचायत बोल रही हूँ तो आपके दिमाग में तो आ गया ना पंचायत, यहाँ पे अभिषेक सर बैठे बीच में, प्रधान जी, मंजू देवी, तो वो तो दिमाग में आ जाता है। तो ठीक उसी तरह इस मैप को भी ना ऐसे याद रखना, बस जस्ट पिक्टोग्राफिक मेमोरी याद रखना, सीरीज और उसके पोस्टर याद रख सकते हो तो ये तो रख ही सकते हो, ठीक है ना।
देन ये है न्यूज़ में अगेन कि अभी न्यूज़ में ये आया कि रिपोर्ट्स जो चल रहे हैं कि हाल ही में जो न्यूज़ एक ट्रेन एक्सीडेंट हुआ तो it is the failure is one of the that is human failure, ठीक है। तो हमारे अगर हम डाटा देखें ना, ये रेलवेज के जितने एक्सीडेंट्स होते हैं तो 58% टोटल एक्सीडेंट किसके वजह से होता है? डीरेलेट, डीरेलमेंट के वजह से। और 30% रेलवे एक्सीडेंट किसके वजह से होता है? लेवल क्रॉसिंग के वजह से। एंड सबसे कम एक्सीडेंट होता है कॉलिजन के वजह से, बट देन इस कॉलिजन के थ्रू हाई डेथ रेट होता है, मीन्स लोग ज़्यादा मारे किस एक्सीडेंट टाइप में जाते हैं? कॉलिजन एक्सीडेंट में, ठीक है। तो हाल ही फिलहाल में आपको अगर पता होगा, पता तो है ही, दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट में वेस्ट बंगाल स्टेट में ट्रेन एक्सीडेंट हुई है, है ना। तो उसमें कवच सिस्टम हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो Kavach it's a part of revision, कुछ दिन पहले हमने ये पढ़ा था एंड मैं रिपीट इसलिए कर रही हूँ ताकि आपका रिवीजन भी होता रहे, ठीक है। तो Kavach is a cab signalling train control system with anti collision feature. Obviously collision होने नहीं देंगे तो एंटी कॉलिजन ही रहेगा। डेवलप किसके द्वारा किया गया? Research design and standard organisation, RDSO, याद रखना डीआरडीओ नहीं है, ठीक है, आरडीएसओ है, in association with 3 Indian vendors. Adopted as our national automatic train protection system. ये कवच को ही अगर आपको क्वेश्चन प्रीलिम्स में आ गया, um, determine the statements with respect to national automatic train protection system, तो वो कवच सिस्टम ही है, ठीक है, सेम है ये दोनों। It adheres to safety integrity level 4 and ये तीनों फिर से अगेन मैं यहाँ पे एक्सप्लेन कर देती हूँ। तीन मेन यहाँ पे कंपोनेंट है, एक है ये, दूसरा है ये एंड तीसरा है ये, ठीक है। यहाँ से रेडियो फ्रीक्वेंसी टेक्नोलॉजी कम्युनिकेशन के द्वारा यहाँ पे वो ट्रांसफर करते हैं कौन सी चीज़ की डाटा, कि ट्रेन कब आ रहा है, कौन से स्पीड से आ रहा है, कितने नंबर प्लेटफॉर्म पे, क्या वगैरह वगैरह सारा यहाँ पे ये डाटा देते हैं, ठीक है। ये है TCAS system, means traffic alert and collision avoidance system. यहाँ से ये डाटा वेरीफाई करेगा, कैलकुलेट करेगा एंड भेजेगा locomotive driver, means locomotive station driver को भेजेगा। बट मान लो कुछ ग्लिच आ गई या फिर ड्राइवर को वो इन्फॉर्मेशन पहुँची नहीं टाइम से या वो एक्शन नहीं ले पाया, then it has the facility of automatic brake system. यहाँ से ऑटोमेटिक ब्रेक वो अप्लाई कर देंगे and then it will avoid collision of two trains and इससे एक्सीडेंट अवॉइड होगी, ठीक है ना। तो ये कवच सिस्टम आई होप हमने दो बार अब तक रिवीजन कर लिया, तो आपको याद तो हो जाना चाहिए थोड़ा बहुत, है ना। देन आता है NRC, national register of citizens. तो बेसिकली हमारी जो नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन है सबसे पहले किया गया था अकॉर्डिंग टू सेंसस ऑफ 1951। उसके बाद से एनआरसी पब्लिश अपडेट हुई नहीं थी, असम में हुई एंड अब गवर्नमेंट प्लान कर रहे हैं कि नेशनली भी इसको अपडेट किया जाए।
तो एनआरसी है क्या? It's a list in Assam aimed at identifying legitimate resident and removing illegal migrants. तो क्या होता है ना, बांग्लादेश वॉर के बाद 1971 के बाद बहुत सारे इलीगल माइग्रेशंस हुई थी असम में, एंड इसके चलते वहाँ पे 6 ईयर लॉन्ग असम मूवमेंट भी हुआ 1975 से लेके 1985 तक, ठीक है। And then all Assam student union जो है उन्होंने उस मोमेंट के द्वारा ये डिमांड किया कि एनआरसी को अपडेट किया जाए ताकि हम जो इलीगल माइग्रेंट्स है उन्हें डिपोर्ट कर सके। एंड वो मोमेंट की, कल्मिनेशन मीन्स वो मोमेंट खत्म हुई with the sign of Assam accord 1985। तो असम अकॉर्ड 1985 में ये स्टेट पीसीएस के लिए इफेक्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बट फिर भी जान लो, knowledge is always a beautiful thing, है ना। तो असम अकॉर्ड में क्या है, all Assam student union, Assam Gana Sangram Parishad and Rajiv Gandhi की गवर्नमेंट थी तब, गवर्नमेंट द्वारा यहाँ पे साइन की गई to restore the stability in the Assam state, ठीक है। तो यहाँ कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी चाहिए कि एनआरसी में आप पर्सन मीट होता है कि नहीं आपका। अगर आपका नाम अपेयर हुआ है 1972 के एनआरसी में या फिर और है एंड नहीं है, इलेक्टोरल रोल्स में अगर आपका नाम है बिफोर मिडनाइट ऑन 24 मार्च 1971, या फिर फॉरेनर जो रजिस्ट्रेशन रीजनल ऑफिसर्स, अ, के पास ऑफिस में अगर वहाँ पे रजिस्टर्ड है with central government guidelines and are regard and are not regarded as illegal migrant or foreigner by any government. Obviously ये तो जनरल स्टेटमेंट है। Anyone who arrived in Assam on or after January 1st 1966 but before 25 March 1971, ठीक है। एंड ओरिजिनल जो असमीज रेसिडेंट्स है वो तो होंगे ही। Then person who can provide any of the document included in the list of document eligible for citizenship issued in midnight on this. तो ये असम रिलेटेड ऐसे कुछ है। जो सी डबल ए है वो फिर मैं किसी और दिन न्यूज़ में आएगा, बट एनआरसी एज आया है ये कुछ साल, 2-3 साल पहले की टॉपिक, बट देन एग्जाम में ये टिडबिट्स ऑफ असम वाली एनआरसी रिलेटेड भी आपको पूछ सकते हैं कि उधर क्या होता है। असम में ये डेट तो इंडिया में लागू नहीं, ऑल ओवर द इंडिया में ये लागू नहीं होता, असम के लिए होता है। तो ये थोड़ा सा जानना जरूरी होता है कि अगर स्टेट बेस्ड कुछ क्वेश्चन अगर आ जाए then you can answer. Obviously mains में भी आप इसका इस्तेमाल तो कर ही सकते हो। फिर ये स्टेट पीसीएस असम एपीएससी के लिए ज़्यादा ज़रूरी है, फिर भी UPSC स्टूडेंट के लिए थोड़ा बहुत जान लो कि विष्णु राभा दिवस कहाँ पे हुआ जाता है असम में, वो कब होता है, ट्वेंटी जून को, उनके डेथ एनिवर्सरी पे। तो वहीं पे कुछ अवार्ड्स प्रेजेंट किए गए असम के कुछ जाने माने लोगों को, जैसे अजान पीर अवार्ड किनको किया गया, सिनेमा प्रोड्यूसर अनवर हुसैन को। विष्णु राभा प्रसाद अवार्ड आर्टिस्ट को किया गया धर्मेश्वर नाथ एंड दुर्लभ भट्टाचार्य। गीत को भी पार्वती प्रसाद बरुआ, सरस्वती भट्टाचार्य को, अमल प्रभा दास अवार्ड वंदना दत्त। ऐसे सारे जो ये अवार्ड है ना, एक बार स्क्रीनशॉट ले लेना एंड खुद से पढ़ लेना तो आपको ना अच्छे से समझ आ जाएगा।
स्टेट पीसीएस के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो थोड़ा सा एग्जाम से पहले देख कर जाना। ऐसा तो याद नहीं होते ये सब इतने सारे, बट फिर भी दो तीन बार देखते रहोगे तो एटलीस्ट एलिमिनेट कर पाओगे। और ये जो अवार्ड देते हैं इसमें होता क्या है, the state award carries a citation, a Seleng Sador, a Horai and rupees two lakh in cash, ठीक है। तो ये बेसिकली स्टेट पीसीएस वाले नोट कर लेना, okay. And then beels in Assam, ये UPSC में भी कभी आ जाते हैं जो वेटलैंड एरियाज, तो ये फ्लड प्लेन वेटलैंड्स को ही बील कहते हैं असम में। तो इसमें असम में मीन्स क्या हुआ है, एक प्रोग्राम चल रहा है स्विफ्ट प्रोजेक्ट, ये UPSC में भी आ सकता है कि Swift project is related to क्या, इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल है या क्या है, आपको स्विफ्ट लगेगा हाँ गाड़ी वाड़ी का नाम होगा, नहीं, ये beels means flood plain wetland से रिलेटेड ये इनिशिएटिव है, ठीक है। फिनेंशियल सपोर्ट कहाँ से मिलेगा, एशियन डेवलपमेंट बैंक। इसके द्वारा क्या होगा, sustainable wetland and integrated fisheries transportation, ठीक है। तो फिर इसमें फिनेंशियल सपोर्ट कहाँ से मिलेगा, that is the Asian Development Bank से, ओके। देन uh, यहाँ पे आपको कुछ बिल्स के नाम है, मीन्स फ्लड प्लेन वेटलैंड्स के नाम है, जो ये कामरूप डिस्ट्रिक्ट में, ये जोरहाट डिस्ट्रिक्ट में, ये basically UPSC point of view से तो इंपॉर्टेंट नहीं है, बट then APSC वालों को मैं ये कहना चाहती हूँ कि मैंने यहाँ पे ये इसलिए दिया कि कुछ ऐसे न्यूज़ जब आ जाते हैं ना कि कुछ डिपार्टमेंट में बिल्स के कुछ ऐसे इनिशिएटिव, तो आप डिपार्टमेंट का वेबसाइट थोड़ा ना खोल कर देखना कि वहाँ पे कौन सा बिल है। अगर आपने देखा 2024 में जो प्रीलिम्स हुआ मार्च को APSC का, वहाँ पे बिल्स के क्वेश्चन बहुत सारे आए कि ये बिल्स कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, तो वो आपको मदद करती है। थोड़ा सा अगर रिसर्च कर लोगे, जब आप खाना खाते हो या फिर ऐसे ही बैठे हो, मोबाइल फ़ोन लेके तो बैठे ही रहते हो कुछ टाइम, है ना, आधा घंटा एक घंटा तो बैठते ही हो, तो उस टाइम जब ऐसे आएंगे उनके डिपार्टमेंट का वेबसाइट खोलकर थोड़ा सा रीड कर लेना, ताकि एग्जाम में अगर आए तो you can correlate, ऐसा ना लगे कि कभी तो सुना ही नहीं मैंने, ठीक है। तो ये APSC वालों के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बट UPSC वाले याद रखना Swift project and then wetlands, जो फ्लड प्लेन वेटलैंड्स आ सकता है किसी में से, ये नाम तो आ ही सकता है। UPSC में ऐसे आदत है कि एक दो क्वेश्चन ऐसा आता है कि हमें उतनी आसानी से पता नहीं होता, बट क्या पता आ जाए कभी ऐसा, ठीक है। देन आता है टिडबिट्स ऑफ द डे। तो यहाँ पे हमारा क्या है, चेनाब रेल ब्रिज, ठीक है। तो ये फैक्ट मैंने क्यों दिया, ये thehindu में आज ये फोटो आई थी। तो Chenab rail bridge is the world's highest railway bridge, ठीक है, वर्ल्ड, इंडिया का नहीं, world's highest railway bridge. Connect का किसका करता है, Ramban district and Reasi of Jammu Kashmir. कहाँ पे है, जम्मू कश्मीर। तो ये फैक्ट याद है, स्टेट पीसीएस में आ सकती है, कोई स्टेट गवर्नमेंट एग्जाम में, दूसरे डिपार्टमेंटल एग्जाम्स में आ सकती है, UPSC में भी अगर एलिमिनेशन या फिर मैच द फॉलोइंग में आ ही सकती है। तो इस चीज़ को आज का फैक्ट ये रहा, ठीक है।
देन हमारा है आज का day, D day in news, international yoga day. Theme क्या है? Yoga for self and society. Obviously हम अगर खुद को प्यार करेंगे देन ही वो दूसरों को दे पाएँगे, तो वो हेल्थ के रिलेटेड, हम अगर खुद हेल्दी रहेंगे तो वो अवेयरनेस हम दूसरों को दे सकते हैं। सेम गोज फॉर नॉलेज, आप यहाँ पे आपको नॉलेज मिल रही है तो आप बांटो ना, घर पे आप मम्मी को बताओ, पापा को बताओ, अपने भाई बहनों को बताओ कि आज ये है, क्यों करते हैं, कवच सिस्टम थोड़ा सा समझा दो। ऐसा नहीं कि एस्पिरेंट हिसाब से, बट ज्ञान जब मिलता है उसे बांटा करो तो खुद आपको भी याद रहेगा एंड उनको भी अच्छा लगेगा एंड आपको भी अच्छा लगेगा कि you are contributing to your society. क्योंकि ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ ऑफिसर बन के सोसाइटी में कंट्रीब्यूट कर सकते हो, ठीक है। बहुत सारे रास्ते हैं, ऐसे छोटी-छोटी चीज़ें करके भी आप कर सकते हो डेली लाइफ में, ठीक है। देन ये है the idea of international day of yoga proposed by India during the opening of sixty ninth session of United Nation General Assembly UNGA। कब हुआ था? 2014, 2014, ठीक है। And UN proclaimed 21st June as International Yoga Day by passing a resolution in December 2014, ठीक है। तो ये जब दिसंबर में ये पास हो गया रेजोल्यूशन, देन हम कब से मनाते हैं? 2015 से राजपथ न्यू दिल्ली में हमने अपना फर्स्ट योगा डे मनाया था, जहाँ पे दो गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड भी हुआ था। क्या हुआ था? वर्ल्ड लार्जेस्ट योगा सेशन तब किया गया था, अराउंड 35,900, मतलब अराउंड 36,000 पीपल एंड 84 नेशनलिटीज ने हिस्सा लिया था। तो ये फैक्ट इतनी ज़रूरत नहीं है, बट आपके जानने के लिए as it's tidbit of the day, तो जो थोड़ी सी फैक्ट मीन्स बियॉन्ड UPSC या फिर बियॉन्ड एग्जामिनेशन मैं आपको थोड़ा शेयर करती हूँ, just to have that entertaining वाला वाइब्स, ठीक है। तो योगा मीनिंग क्या है? ये संस्कृत का मीनिंग है to join and to unite, ठीक है। तो symbolize the union of body and conscious, means physical and mental health को जोड़ता है। आपने देखा होगा बीइंग एन एस्पिरेंट आपको बहुत तो ज़रूरी है ही योगा करने का। टाइम नहीं मिलता 15 मिनट एटलीस्ट करो, ठीक है ना, ज़्यादा मिलता है तो 1 घंटा करो, बट आप अगर योगा करते हो तो आपकी देखना उस दिन पढ़ने की क्षमता और ज़्यादा बढ़ जाती है, बॉडी की स्ट्रेंथ और बढ़ जाती है। तो ऑब्वियसली ये सब थोड़ा अपने डेली लाइफ में इनकलकेट किया करो, ठीक है। Then WHO has also asked the member country, uh, member state to practice yoga and has included in its global action plan for physical activity 2018 to 30, ठीक है। तो ग्लोबल एक्शन प्लान में भी उन्होंने प्लान में भी इंक्लूड किया। अब देखो गवर्नमेंट इनिशिएटिव भी लेते हैं कि योगा को वो नेशनल लेवल पे और अवेयरनेस कर सके, जैसे फिट इंडिया मूवमेंट में भी योगा को ऐड किया गया ताकि वो फिजिकल एक्टिविटी में हम योगा को रखें। फिट इंडिया मूवमेंट क्या है? जहाँ पे लोगों को एनकरेज किया जाता है फिजिकल एक्टिविटी एंड स्पोर्ट्स अपने एवरीडे लाइफ में रखने के लिए। देन प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के अनुसार यहाँ पे फिर से मीन्स ये प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के अंतर्गत भी thousands of candidate have been trained as yoga instructor and trainers through various skilling initiative. तो इसके थ्रू भी अवेयरनेस फैलाई जा रही है। तो ये आप ना GS paper two health related जब स्कीम्स की थोड़ी सी प्रॉस कॉन्स गवर्नमेंट इनिशिएटिव तो ये सब लिख सकते हो कि लेवल में भी गवर्नमेंट ऐसे प्रोग्राम्स भी लाते हैं जिससे हेल्थ बेनिफिट भी वर्ल्ड लेवल पे प्रचार हो, ठीक है। तो ये है आज का क्वेश्चन, ठीक है, ग्रेट स्कीम। इसके लिए मैंने तीन स्टेटमेंट दिए, आप बताना इन तीन स्टेटमेंट से कितनी स्टेटमेंट सही है, तो मैं कल आपको इसका आंसर बता दूंगी, ठीक है। एंड एंड होता है कल के क्विज के आंसर के साथ। तो कल का जो आंसर है वो है डी ऑप्शन वन एंड फोर, ठीक है। Tea board is a statutory body, obviously the board has overseas office in Dubai and Moscow. Yes, ये ऑफिस होंगे, it act as liaison office, means ये प्रमोशनल मेजर्स लेते हैं कि हाँ जिससे बूस्ट होता है हमारा इंडिया का एक्सपोर्ट। जैसे दूसरे देशों को वो बोलते हैं हमारी ये क्वालिटी टी की कितनी अच्छी है, कौन से रेट में है, क्या वगैरह वगैरह, मीन्स मैसेंजर जैसा काम करता है फॉर वेरियस प्रमोशनल मेजर्स, ठीक है, ताकि हमारा एक्सपोर्ट बढ़े। Then the tea board head office is situated in Bengaluru, नहीं ये कोलकाता में, ये 2022 में UPSC में ऑलरेडी ये आ चुका है, तो it can repeat, तो इसलिए मैं थोड़ा सा आपको फैक्ट्स यहाँ पे बता दे रही हूँ, ठीक है। And it is a regulatory body attach to the ministry of agriculture and farmer, नहीं नहीं ये तो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स है, तो याद कैसे रखोगे ये जो यहाँ पे आप आज की अगर क्लास याद रखोगे, ट्रेड होता है, टी तो ऐसा नहीं कि हम ही बस पी जाते हैं सारा, नहीं ना, ट्रेड होता है ना, एक्सपोर्ट इंपोर्ट बहुत सारा होता है, तो ट्रेड एंड कॉमर्स वैसे याद रखना मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंडर आता है। एंड ये जो टी बोर्ड होती है इसमें थर्टी वन मेंबर्स होती है इंक्लूडिंग चेयरमैन। एंड मेंबर सिर्फ ऐसा मत सोचना कि हाँ टी बोर्ड है तो सिर्फ बड़े बड़े लोग पार्लियामेंट वाले ही सिर्फ होंगे या फिर कुछ एग्जीक्यूटिव, नहीं, इसके अंतर्गत मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट के साथ साथ tea producer, tea trader, tea brokers, representative of government from the principal tea producing state, तो सारे लोगों का मिलके फिर तो एक पॉलिसी सक्सेसफुल होगी ना, क्योंकि टी बोर्ड में इन टी के जो सेक्टर में इतने जो जाने माने लोग हैं इनको तो प-, लाना ही पड़ेगा ताकि पॉलिसी रेगुलेशन के टाइम पे हम अच्छे इनपुट्स हम ले पाए। And this board is reconstituted every three years, हर तीन साल में ये रिकॉन्स्टिट्यूट होती है। तो I hope आपको आज का सेशन अच्छा लगा। कमेंट सेक्शन में आंसर ज़रूर से देना, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, फिर हम कल मिलेंगे। Till then stay tuned, take care and happy study. Also हाँ, और एक चीज़, अगर आपको पता नहीं चलता कि कब मैं ये अपलोड करती हूँ, कितने बजे करती हूँ, या डेली, डेली रेगुलर आपका यूट्यूब अपने नोटिफिकेशन ऑफ करके रखा है एग्जाम, या फिर आप इंस्टाग्राम में भी हो तो you can join me in my Instagram also, ठीक है। तो मेरी इंस्टाग्राम आईडी है हैंड राइटिंग के सह लेना, माई फिर अंडरस्कोर UPSC, ठीक है, माई UPSC Odyssey, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में आपको इसकी लिंक भी मिल जाएगी, मैंने यहाँ पे फिर से आपको एक बार बता दिया, यहाँ पे लिखना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। That is M Y my UPSC Odyssey O D Y double S E Y, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में आपको इसकी लिंक तो मिल ही जाएगी, तो आप वहाँ पे भी ज्वाइन कर सकते हो फॉर रेगुलर अपडेट्स। एंड मैं वहाँ पे कुछ फ्लैश कार्ड्स भी शेयर करती हूँ with respect to UPSC prelims point of view, ठीक है। तो इतना ही आज के लिए, चलिए फिर टाटा।